नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं aaj tak, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। मतदान के लगभग साढ़े छह घंटे पूरे हो चुके हैं। अंतिम चरण का ये मतदान, आधा इसका दौर पूरा हो चुका है। Uttar Pradesh की बात करें, वहां पर सातवें चरण का मतदान जारी है। पूर्वांचल की तेरह सीटों पर मतदान किया जा रहा है। थोड़ी देर बाद वोटिंग का नया आंकड़ा आ जाएगा, लेकिन सुबह ग्यारह बजे तक का जो आंकड़ा है उसके मुताबिक अट्ठाईस दशमलव शून्य दो फीसदी मतदान हुआ है। वाराणसी, मिर्जापुर, गोरखपुर समेत यूपी की तेरह सीटों पर मतदान किया जा रहा है। ये सभी सीटें पूर्वांचल इलाके में आती हैं, लेकिन सबकी नजरें वाराणसी वी वी I P seat, जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी उम्मीदवार के तौर पर तीसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं। मिर्जापुर से अनुप्रिया पटेल हैं, गोरखपुर से Ravi Kishan हैं, उनके सामने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की काजल निषाद खड़ी हुई हैं। इसके अलावा चंदौली, महाराजगंज, कुशीनगर, घोसी, बलिया, गाजीपुर, देवरिया, बांसगांव, सलेमपुर और रॉबर्ट्सगंज में भी मतदान जारी है। दो संवाददाता जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। बलिया से मेरे सहयोगी आशीष जुड़ गए हैं, वहीं कुमार अभिषेक जुड़ गए हैं वाराणसी से तमाम जानकारी के साथ। कुमार अभिषेक का सबसे पहले रुख करेंगे। कुमार, जिस तरीके से एक लंबी चौड़ी कवायद सात चरण के मतदान के लिए और खासतौर पर आखिरी फेज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वहां पर मौजूद नहीं होना, बड़ी बड़े ऐसे दिग्गज वहां पर मौजूद थे जो ये सुनिश्चित करें कि इस बार जीत का फासला और ज्यादा हो।
बिल्कुल नेहा, प्रधानमंत्री मोदी का ये चुनाव क्षेत्र है, लेकिन जैसा देखा गया है हर बार प्रधानमंत्री अपने चुनाव के पहले अमूमन यहाँ रुकते थे, यहाँ पर रोड शो करते थे, लेकिन इस बार शायद ये उनका कॉन्फिडेंस है, इस बार वो यहाँ नहीं है और आज के दिन में वो कन्याकुमारी के उस विवेकानंद रॉक पर हैं, ध्यानमग्न हैं। हालांकि इसको लेकर बहुत तरह की चर्चाएं हैं, चर्चा लोग कर रहे हैं, लेकिन वाराणसी वो सीट है जहां पर पिछली बार पौने पांच लाख से प्रधानमंत्री जीते थे और इस बार बीजेपी के कार्यकर्ताओं का दावा है कि ये लीड बढ़ेगी। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने अपने प्रदेश अध्यक्ष को उतारा है और गठबंधन की तरफ से उम्मीदवार हैं और कहा यह जा रहा है कि वो इस बार अच्छी टक्कर देंगे, कड़ी टक्कर देंगे। खैर, ये प्रधानमंत्री का क्षेत्र है, यहाँ पर ज्यादा चर्चा उनके लीड को लेकर होती है, लेकिन अगर देखें तो इस चरण में कुल तेरह सीटें हैं और चार मंत्री यहाँ पर अपना अपने भाग्य आजमा रहे हैं। बगल से अगर देखें तो मिर्जापुर से अनुप्रिया पटेल हैं, महेंद्र पांडे भी सटी हुई सीट जो चंदौली है वहां से चुनाव मैदान में है, पंकज चौधरी महाराजगंज से हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री की सीट गोरखपुर है। कांग्रेस पार्टी तीन जगहों पर चुनाव लड़ रही है, एक बांसगांव है, देवरिया है, वाराणसी है। इन सीटों पर कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ रही है, लेकिन बाकी जगहों पर समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि इस बार स्थानीय मुद्दे भी थोड़े हावी हैं, थोड़ी नाराजगी भी है लोगों की। ऐसे में बड़ा देखना दिलचस्प होगा कि आखिर इस बार का चुनाव कैसा जाता है। पिछली बार तेरह में ग्यारह सीटें बीजेपी ने जीती थी, लेकिन इस बार का मतदान प्रतिशत अगर आप पहले चरण से बात करें तो आखिर चरण आते आते काफी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हम जिस वहां इस वक्त मतदान केंद्र के बाहर मौजूद हैं और लोग सुबह से ही बड़ी तादाद में वोट करते दिखे हैं। जिस जिस बूथ पर गए हैं हमें लंबी लाइनें दिखी हैं, आ, बड़ी तादाद में लोगों की आवाजाही दिखी है, चहलकदमी दिखी है बूथ पर। और आप देखें लगातार दोपहर का वक्त है, हालांकि थोड़ा मौसम बेहतर है और दिनों की अपेक्षा, लेकिन लोग लगातार आ रहे हैं और वोट कर रहे हैं। वी वी I P constituency, यहाँ से प्रधानमंत्री मोदी चुनाव लड़ते हैं, इसलिए सबकी नजरों में है। कांग्रेस पार्टी और आ, समाजवादी पार्टी ने कहा था कि उनहत्तर उन्यासी सीटों पर चुनाव है और एक पर लड़ाई है, तो ये माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री का जो क्षेत्र है यहाँ पर लड़ने की कोशिश जरूर करती हुई दिख रही है कांग्रेस पार्टी और गठबंधन दिख रहा है, लेकिन अब देखना होगा कि किस तरीके का मिजाज निकलता है। इसके अलावा दो सीटें बेहद अहम है, बलिया और साथ साथ गाजीपुर। गाजीपुर पिछली बार अफजाल अंसारी बी एस पी से जीते थे, इस बार समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हैं। उसी तरीके से बलिया में भी बीजेपी ने बड़ा फेरबदल किया है। नीरज शेखर जो कि चंद्रशेखर के बेटे हैं, उन्हें उतारा है। समाजवादी पार्टी ने अपना ब्राह्मण चेहरा उतारा है सनातन पांडे को। कुल मिलाकर के लड़ाई इस बार कई जगहों पर बिल्कुल कांटे की है, आमने सामने की है। ऐसे में देखना होगा क्या बीजेपी अपना पिछला परफॉर्मेंस दोहरा पाती है या फिर इस बार कुछ जो नाराज लोग हैं उनकी वजह से बीजेपी को नुकसान होता है। नेहा।
ठीक है, मैं लौटूंगी आपके पास। आशीष भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आशीष, अगर आप किसी मतदान केंद्र पर हैं तो वहां की तस्वीरें दिखाइए और अब तक कितने फीसदी मतदान बलिया में कुल हुआ है डेढ़ बजे तक?
देखिए नेहा, इस समय मैं मतदान केंद्र पर हूं। आप पीछे देख सकती हैं हनुमानगंज बलिया का ये मतदान केंद्र है, लेकिन दोपहर की वजह से चूंकि गर्मी बहुत ज्यादा है इसलिए अब वहां पर एक भी मतदाता नहीं पहुंच रहा है। क्योंकि ये अभी का जब मैंने अंदर विजिट किया था, मैंने देखा था अंदर जाके, तो एक भी मतदाता नहीं है क्योंकि गर्मी पड़ रही है। माना जा रहा है एक से चार बजे तक थोड़ा सा स्लो रहेगा, चार बजे के बाद से यहाँ पर फिर से लोगों का आना शुरू हो जाएगा। बलिया की हम बात करें, बलिया में जिस तरीके से वोटिंग परसेंटेज हुआ तकरीबन तीस के आसपास अभी तक जो है वो पहुंचा चुका है और माना जा रहा है कि शाम तक ये और भी बढ़ जाएगा क्योंकि दोपहर में गर्मी की वजह से अभी बाहर लोग नहीं निकल रहे हैं। बलिया की सीट महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाती है क्योंकि यहाँ पर एक तरीके से पूर्व प्रधानमंत्री के जो बेटे हैं नीरज शेखर, वो मैदान में है बीजेपी की तरफ से, और इंडिया गठबंधन की तरफ से सनातन पांडे ये मजबूती से यहाँ पर खड़े हुए हैं। हालांकि बसपा ने यहाँ पर ललन यादव को उतारा है। जातिगत मामले के अगर हम देखें तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अभी ठाकुर, ब्राह्मण और कह सकते हैं कि यादवों को लेकर पूरी राजनीति बलिया में सिमटी हुई है। और ऐसे में सनातन पांडे जिनका पूरा फोकस है कि ब्राह्मण ठाकुर वोट को एकजुट करके किसी भी तरीके से इंडिया अलायंस को जीत दिलाई जाए, तो वहीं दूसरी तरफ जिस तरीके से चंद्रशेखर के जो बेटे हैं नीरज शेखर, वो मैदान में हैं और उनके ऊपर दाव है कि भूमिहार वोट को किस तरीके से ऐड करके बलिया में जीत दिलाई जाए। हाल ही में हमने देखा है कि जो नारद राय हैं वो अभी समाजवादी पार्टी से छोड़कर सीधे वो बीजेपी ज्वाइन कर लिया और ये माना जा रहा है तकरीबन एक से डेढ़ लाख जो वोट बैंक है भूमिहार का, उस पर काफ़ी फर्क पड़ेगा और उसी की वजह से कहीं ना कहीं जो नारद राय है वो अब बीजेपी में है। और अब जो कांटे की टक्कर यहाँ पर है वो यही माना जा रहा है कि अगर दोनों यानी कि ब्राह्मण और ठाकुर और भूमिहार वोट मिला के जिसको मिलते हैं उसको बड़ी जीत दर्ज हो जाएगी। बलिया सीट बहुत महत्वपूर्ण इसलिए भी हो जाती है क्योंकि यहाँ पर बीजेपी पिछले कई चुनाव में जीती है और तकरीबन आठ बार तो पूर्व प्रधानमंत्री खुद यहाँ से जीत चुके हैं और जिसमें से दो बार नीरज शेखर खुद यहाँ से जीते हैं। तो अब इंडिया गठबंधन के लिए एक बड़ी चुनौती यहाँ से बलिया से है कि वो आखिर इस बीजेपी का किला कैसे तोड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से सनातन पांडे को खड़ा किया गया है, माना जा रहा था कि ये सेंध लगाने की कोशिश है उस ब्राह्मण और ठाकुर वोट वोट बैंक में, और उसी के तहत इंडिया गठबंधन ने अपना कहीं ना कहीं ये कैंडिडेट खड़े किए हैं, जिसको लेकर अब पूरी तरीके से बलिया में एक बिसात बिछ चुकी है। और वहीं दूसरी तरफ अगर हम देखें तो बहुजन समाज पार्टी ने ललन यादव को खड़ा किया है। माना जाता है कि यादव और माइनॉरिटीज वोट मिलाकर यहाँ पर तकरीबन ढाई तीन लाख वोट है और जिससे माना जाता है कहीं ना कहीं ये वोट बैंक भी बीएसपी को मिल सकता है। तो मुकाबला त्रिकोणीय भी हो सकता है, लेकिन जो मुख्यतः जो मुकाबला बलिया में है वो नीरज शेखर और सनातन पांडे के बीच में है और उसी की वहीं कहीं ना कहीं इसी वजह से जो काफ़ी नेता थे, क्योंकि इससे पहले भी देखा गया जिसको टिकट दिया गया था चंद्रशेखर जी के बेटे को, नीरज शेखर को और सनातन पांडे को, तो कई नेता थे उनमें नाराजगी भी पहले से थी। हालांकि वो नाराजगी दूर भी हुई और अब सभी अपने अपने जो प्रत्याशी को जिताने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से ये जातिगत समीकरण बलिया में बन रहा है, ऐसे में माना जा रहा है एक बहुत नया रिजल्ट निकल कर आएगा यहाँ से और इंडिया गठबंधन को बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं कि बलिया से वो सीट निकाल कर आएंगे, क्योंकि इससे पहले वो इस सीट को नहीं जीत पाए हैं।
ठीक है ठीक है, त्रिकोणीय मुकाबला बलिया में देखा जा रहा है।
जी नेहा।